अब इसका फोर्थ पार्ट देखेंगे भाई, क्या कहता है, if y is equal to x log of x upon a plus b x है, तो प्रूव ये गिवन है, प्रूव करना है x cube d square y upon d x square equal है x d y by d x minus y पूरे का होल स्क्वायर के, ये प्रूव करना है। तो देखिए जो पीछे क्वेश्चन हमने किए हैं उसमें क्या करना था, जीरो प्रूव करना था, टू प्रूव करना था, ऐसा ही प्रूव करने थे, है ना। तो हम लेफ्ट हैंड साइड लेके चलते थे और राइट हैंड साइड आती थी। ऐसा जरूरी नहीं होता कि आप लेफ्ट को लेके चले और राइट आए। इस क्वेश्चन में हम क्या कर लेंगे, पहले लेफ्ट को सोल्व कर लेंगे जितना कर सकते हैं और फिर राइट को सोल्व कर सक-, कर लेंगे जितना कर सकते हैं। फिर देखेंगे फाइनली कि वो दोनों इक्वल हैं या नहीं है। अगर दोनों इक्वल आ जाते हैं तो प्रूव हो जाएगा भाई, ठीक है। सिंपलेस्ट वे हम करेंगे इसका। अब और दूसरा मेथड भी हम इसका बताएंगे आपको, आप वो भी अपना सकते हैं। देखो हमने बताया है कि ये लेफ्ट हैंड साइड, अगर यहाँ पे बात करें हम y is equal to ये दिया है, इसको सिंप्लीफाई करके लिख लें x, यहाँ पे log m by n लगाएं तो ब्रैकेट जरूर लगा लें, इसको लिख लें log x minus log a plus b x, log m by n log m minus log n, ठीक है भाई। अब यहाँ पे x log x minus x log of a plus b x, ठीक है, y। अब हम करें इसको differentiate with respect to x, तो क्या बन जाएगा dy by d x, d y by d x is equal to u into v, product rule लगाएं, x as it is log x का वन बाई एक्स प्लस अब की बार log x as it is और x का differentiation क्या हो जाएगा वन माइनस, ब्रैकेट लगा ले भाई, माइनस आ गया ना तो ब्रैकेट लगा ले, x एज इट इज, इस पे भी u इंटू we लगाएंगे और इसका differentiation तो one upon a plus b x, ये तो हुआ log का, log के लिए ये जो दिख रहा है वो x का काम कर रहा है ना। अब इसका differentiation a का जीरो और बी एक्स का क्या आएगा इंटू बी आ जाएगा, प्लस अब की बार log of a plus b x as it is और x का differentiation क्या आ जाएगा वन, ठीक है। अब इसको x से x कट गया, वन बन गया, यहाँ यहाँ क्या आ गया dy by d x is equal to one plus log x और ये माइनस का b x upon a plus b x और प्लस माइनस क्या हो गया भाई माइनस का log of a plus b x, ठीक है, हो गया। अब इससे ज्यादा और क्या कर सकते हैं हम, इतना ही कर सकते थे, इसको यहीं पे रख लेंगे, ठीक है। अब इसको दोबारा differentiate कर दें, हम क्या कर ले अब इसको दोबारा differentiate, तो differentiate करें दोबारा तो d square y upon d x square is equal to यहाँ पे वन का जीरो हो जाएगा, log x का one by x minus bracket लगा ले अब आप, ठीक है, u by we method लगाएं अब, तो क्या होगा v का स्क्वायर यानी कि a प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर, क्लियर भाई। और ये डिवाइड रूल लगा रहे हैं हम, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा a plus b x v as it is और इसका differentiation बी एक्स का क्या आ जाएगा b, माइनस तो हम बाहर लिख चुके हैं ना पहले ही, माइनस, अब की बार ये माइनस है रूल के according, b x as it is और इसका differentiation तो ए का जीरो और बी एक्स का क्या आएगा, इंटू बी आ जाएगा, इंटू क्या आ जाएगा भाई इसका बी, ठीक है। इस ब्रैकेट को कर दें बंद, माइनस, अब लॉग के लिए ये एक्स का काम कर रहा है, इसका differentiation one upon a plus b x और इसका differentiation करें अब ए प्लस बी एक्स का, ये तो लॉग का लिखा है, इसका जीरो और इसका क्या आ जाएगा इंटू में बी, ठीक है। अब इसको और सिंप्लीफाई करें तो d square y upon d x square की अगर हम बात कर लें तो वन बाई एक्स माइनस, अब ब्रैकेट में देखें तो अंदर मल्टीप्लाई कर लें इसको ताकि कुछ कट जाए, कुछ कम हो जाए भाई, ये a b plus b square x minus b square x, ये बी और बी बी स्क्वायर एक्स बन गया ना, अपॉन में ए प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर और यहाँ क्या है माइनस का b upon a plus b x, ठीक है। इससे ये कट गया, प्लस और माइनस खत्म, अब अपना ये रह गया, ठीक है, ये अपना आ गया d square y upon d x square, यानी कि वन बाई एक्स क्या आ गया अपना one by x d square y upon d x square is equal to minus, minus है ये तो ब्रैकेट में लिखने की जरूरत नहीं, अब तो ये ए बी बचा है बस, तो a b upon a plus b x का होल स्क्वायर और minus b upon a plus b x, ये आ गया भैया आपका d square y upon d x square, ठीक है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ पे वैल्यू रखेंगे, ठीक है, हमने अब सोल्व करना है इसको, तो हम इसकी लेफ्ट हैंड साइड ले लेते हैं, L H S left hand side. तो लेफ्ट हैंड साइड लेंगे तो लेफ्ट हैंड साइड में क्या है, एक्स क्यूब है, एक्स क्यूब इनटू में क्या है d square y upon d x square, जो कि वैल्यू ये आई है, तो ये लिख देंगे पूरी one by x minus a b upon a plus b x का होल स्क्वायर और minus b upon a plus b x आ गया भाई। ये हमने यहां से वैल्यू वहां रख ली है, ठीक है। पहले एल एच एस को सोल्व करेंगे फिर आर एच एस को। तो यहां पे देखें तो एक्स क्यूब, अब इसका एलसीएम ले ले आप, तो ए प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर एलसीएम आ गया, तो यहाँ एक्स से और एक्स और आएगा भाई एलसीएम में, ठीक है। तो यहाँ क्या आ जाएगा, ए प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर आ जाएगा, माइनस यहाँ क्या आएगा, ए बी एक्स आ जाएगा, माइनस बी यहाँ क्या आ जाएगा, बी एक्स और ए प्लस बी एक्स आ जाएगा, ठीक है। ये बड़ी बड़ी ब्रैकेट बंद। अब यहाँ पे देखें इससे ये इंप्लाई हो गया, अब यहां से इंप्लाई क्या हो जाएगा, एक्स क्यूब। अब देखो भाई इसका जो होल स्क्वायर है उसको खोल लेते हैं हम, क्यों, क्योंकि कुछ कटेगा वो कट जाएगा। यहाँ पे a प्लस बी का होल स्क्वायर यानी कि a square plus b square, तो इसका भी स्क्वायर आएगा और इसका भी आएगा। जब b का स्क्वायर होगा तो बी एक्स पे दोनों पे आएगा ना, b और x पे, प्लस दो ए बी, तो दो ए बी एक्स आ जाएगा, माइनस ए बी एक्स यहाँ है, माइनस इसको अंदर मल्टीप्लाई करें तो ए बी एक्स, और इसको अंदर मल्टीप्लाई करें तो माइनस का बी स्क्वायर एक्स स्क्वायर आएगा, और इस सारे के अपॉन में क्या चल रहा है, x a plus b x का होल स्क्वायर, और ये ब्रैकेट बंद। अब देखो इस एक एक्स से ये काट सकते हैं, एक्स स्क्वायर बच गया यहाँ, तो यहाँ क्या इंप्लाई हो गया भाई अपना एक्स स्क्वायर, और अंदर क्या बच गया, देखो ये ए बी एक्स, ये ए बी एक्स माइनस के दो ए बी एक्स प्लस दो ए बी एक्स कट गए, यहाँ ये बचा बी एक्स स्क्वायर प्लस का ये माइनस का b square x square, a square बचा खाली, क्या बचा ए स्क्वायर। तो मैं लिख देता हूं यहाँ बाहर, तो एक्स स्क्वायर बची बचा ही था, अंदर बचा खाली a square upon a plus b x का होल स्क्वायर। ये क्या आ गया अपना लेफ्ट हैंड साइड आ गई, ठीक है। यहां तक आप नोट कर लेंगे, फिर हम राइट हैंड साइड को सोल्व करेंगे। अब राइट हैंड साइड देखें भाई, देखो <clears throat> राइट हैंड साइड में क्या है अपना ब्रैकेट है, हमने बड़ी ब्रैकेट लगा ली x, फिर dy by D x की वैल्यू देनी थी, ये मैंने dy by D x की वैल्यू दी है यहां तक, ठीक है। हमने आपको बताया कि dy by D x की जो वैल्यू आई थी वो हमने यहां रख ली है, ठीक है, मैंने मिटा दिया है। अब हमने वैल्यू रख दी, आगे का है माइनस वाई, वाई की वैल्यू ये है, तो इसके बजाय हम क्या लिखें, सिंप्लीफाइड फॉर्म में लिखें, और माइनस है तो ब्रैकेट जरूर लगा ले भाई। तो इसको सिंप्लीफाइड रूप में कैसे, x into log m by n लगा ले, log m यानी कि log x minus log of a plus b x, log m minus log n, ये ब्रैकेट जो यहां खोली थी वो मैंने यहां बंद कर दी, ठीक है, ये हमने इसको बंद कर दिया, ठीक है। और ये जो ब्रैकेट हमने यहां से स्टार्ट कर रखी थी उसको यहां बंद कर दें भाई, और इस पे क्या लगा दें, होल स्क्वायर लगा दें, क्लियर है। और ये हमने y की वैल्यू लिखनी थी, ये हमने लिख दी है, ठीक है। अब करो आप, यहां इस ब्रैकेट की जरूरत नहीं है, माइनस ऑफ y, y की वैल्यू हमने रख दी x, और यहां ब्रैकेट शुरू कर लें आप, इसको बंद कर लें, ये x है, ये ओवरऑल इसके इनटू में है ना ये, तो log x minus log of ये, ठीक है। अब ये बड़ी ब्रैकेट पे पूरे पे होल स्क्वायर लगा लें, होल स्क्वायर है ना यहाँ राइट हैंड साइड में। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो x को अंदर मल्टीप्लाई कर लें भाई, यहाँ क्या हो जाएगा x वन से होगा तो यहाँ x log x हो जाएगा, यहाँ माइनस का b x square upon a plus b x minus यहाँ x log of a plus b x, यहाँ क्या होगा माइनस x, ये अंदर मल्टीप्लाई कर दें x log x minus minus क्या हो गया plus x log of a plus b x का ये बी एक्स आ गया और इस सारे की होल स्क्वायर चल रहा है भाई। क्लियर, कुछ कट रहा है उसको काट लें, x log x plus का है, x log x minus का है, कट गया। यहाँ माइनस का x log a plus b x है, यहाँ प्लस का है, इस सारे से ये सारा कट गया। देखो इजी बन रहा है क्वेश्चन, लेफ्ट और राइट से कर लें तब भी ठीक है। हम दूसरा मेथड भी आपको बताएंगे, वैसे आप वो चाहें तो वो कर लेंगे। <clears throat> अब यहाँ पे देखें तो क्या बचा अपना, अपना बचा x माइनस का b x square upon a plus b x, यही बचा, और इस सारे का क्या चल रहा है होल स्क्वायर। अब क्या कर लें, इसका एलसीएम ले लो भाई, a plus b x LCM आ जाएगा तो यहाँ कुछ भी नहीं वन है तो x इसके इंटू में आ जाएगा a plus b x के, माइनस यहाँ बी एक्स स्क्वायर है बाहर और इस सारे का होल स्क्वायर चल रहा है। इसके बाद देखें तो अंदर मल्टीप्लाई कर दें इसको तो ये क्या बन जाएगा a x plus b square x या <clears throat> बी स्क्वायर एक्स लिख लें, यहाँ पे मिस्टेक कर रहे हैं भाई, क्या बनेगा ए एक्स और यहाँ पे इसको मल्टीप्लाई करेंगे तो बी एक्स स्क्वायर बनेगा, क्या बनेगा बी एक्स स्क्वायर, और यहाँ माइनस बी एक्स स्क्वायर है ऑलरेडी, अपॉन में क्या है ए प्लस बी एक्स है, इस सारे की क्या चल रही है होल स्क्वायर, ये प्लस का ये माइनस का कैंसिल, क्या बचा यहाँ ए एक्स और इस पे क्या है स्क्वायर, इसका मतलब क्या हुआ ये स्क्वायर इस पे भी है और ये स्क्वायर इस पे भी है और ये होल स्क्वायर है तो नीचे वाले पे भी होल स्क्वायर है, ये ए प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर, ये आ गया अपना आर एच एस, ये था अपना एल एच एस। देखो ये और ये सेम आए कि नहीं, दोनों सेम है ना, तो ये प्रूव हो गया, प्रूव्ड आप लिख देंगे प्रूव्ड। लेफ्ट हैंड साइड जितना सोल्व कर सकते थे उतना हमने किया, राइट को जितना सोल्व कर सकते थे हमने किया, ये दोनों सेम दिख रहे हैं, ये प्रूव होता है। अब हम इसका दूसरा मेथड बताएंगे, आप ये नोट कर लेंगे यहां तक, ठीक है। अब इसका दूसरा मेथड देखेंगे भाई, और में आप ये भी कर सकते हैं। देखो अपने को ये दिया है y is equal to x log of x upon में ये दिया है, log m by n की प्रॉपर्टी लगा लें तो इसको ब्रैकेट लगा लेता हूं मैं, log m minus log n, A plus b x लिख लेंगे, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इसको differentiate कर लेते हैं विद रिस्पेक्ट टू एक्स, यहीं पे differentiate कर लेते हैं भाई हम, differentiate with respect to x, with respect to x, तो क्या हो जाएगा d y by d x is equal to, ये u का काम करेगा और ये पूरी ब्रैकेट जो है वो किसका काम करेगी, v का, u into v product rule लगाएं, x एज इट इज इसका differentiation, तो differentiation करेंगे log x का तो क्या लिखेंगे वन बाई एक्स, ठीक है, माइनस, और फिर इसका log का करेंगे तो one upon a plus b x लिखेंगे, ये तो log का हुआ, अब अंदर का करें तो a प्लस बी एक्स का ए का जीरो और बी एक्स का क्या आ जाएगा यहाँ पे इंटू में b आ जाएगा भाई, क्लियर है। अब की बार plus log of x minus log of a plus b x as it is, और differentiation x का क्या हो जाएगा वन, क्या हो जाएगा इसका differentiation वन, इसको ब्रैकेट में बंद कर दें और इसका हो जाएगा वन, ठीक है। अब यहां देखें तो क्या होगा भाई, देखो और सिंप्लीफाई करें इसको तो x है यहाँ, अब इसको एलसीएम ले लेते हैं हम, इसका क्या कर लें एलसीएम लें, तो यहाँ क्या बन जाएगा x a plus b x LCM आ जाएगा, तो ये यहाँ पे आ जाएगा a plus b x minus b x आ जाएगा, और इधर क्या चल रहा है प्लस में log x, log x minus log of a plus b x चल रहा है भाई, क्लियर है। अब देखो यहां है dy by d x, b x से बी एक्स कट गया प्लस का और माइनस का, ये क्या बन गया अपना, ये बन गया अपना a x upon x a plus b x, और यहां है प्लस में log y log x, sorry ये क्या है log x minus log of a plus b x है ना। तो यहां पे अगर देखें तो इसको क्या मैं y बाई एक्स से रिप्लेस कर लूं, देखो ये जो है यहां पे देखो इसको मैंने यहां से अगर देखें तो ये जो टर्म आप ब्रैकेट में देख रहे हैं, इस ब्रैकेट में को देखें तो ये यही तो है भाई, ये ब्रैकेट ये है कि नहीं है, इसको हम रिप्लेस कर दें इस ब्रैकेट को y बाई एक्स से, ये x मल्टीप्लाई में तो इसके अपॉन में आ जाएगा, इसकी जगह मैं y बाई एक्स लिख सकता हूं, क्लियर है यहाँ। और यहाँ क्या है dy by d x चल रहा है, ठीक है, या आपने किसको यूज कर लिया, इसको, इसको यूज कर लिया आपने, ठीक है, इसको यूज कर लिया हमने। अब हम क्या करें, यहाँ पे देखें तो हमने क्या लाना है, ये, ये लाना है, ये इसके इक्वल है। तो देखो यहाँ पे dy by D x है, तो राइट हैंड साइड में देखें तो dy by D x के इंटू में x भी है, तो हम क्या करें इसको बोथ साइड x से मल्टीप्लाई कर दें, क्या कर दें बोथ साइड x से मल्टीप्लाई, सेम चीज से करेंगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा। तो मल्टीप्लाई Both side by x, both sides by x करो भाई, x से करेंगे तो यहाँ तो x dy by D x बनेगा और यहाँ क्या बनेगा, x आएगा इसके मल्टीप्लाई में तो इस ये यहाँ रहेगा x मल्टीप्लाई में तो इससे ये कट जाएगा, यानी कि यहाँ बनेगा a x upon a plus b x बनेगा भाई, ठीक है। प्लस यहाँ क्या बन जाएगा, y बाई एक्स है, इसके भी इंटू में x आएगा भाई, x इससे मल्टीप्लाई होगा, इससे भी और इससे भी, तो यहाँ y बनेगा, ठीक है। अब यहाँ देखें तो हमने x dy by D x ये लाना था, प्लस का y है, इधर ले आए y को तो ये माइनस में आ जाएगा, देखो वो चाहिए भी अपने को उधर, तो यहाँ पे मैं लिख लेता हूं इसको x dy by d x minus y is equal to है a x upon a plus b x के इक्वल, ठीक है। इसको इक्वेशन मान लेते हैं हम वन टू कुछ भी, ठीक है, वन मान लिया हमने इसको। अब हम देखो, हम यहाँ पे देखते हैं भैया अब आगे, तो इसके बाद आप यहां से कर लेंगे। हम ये जो आ गया है अपना, इसको दोबारा differentiate कर दें, क्योंकि हमने तो ये लाना है ना d square y upon d x square इसके इक्वल, और इसका भी होल स्क्वायर चाहिए अपने को, ये होल स्क्वायर थोड़ी ना आया है, ठीक है। तो हम करते हैं अभी इसको दोबारा differentiate, आप इसके बाद में लिखेंगे हम differentiate with respect to x, ठीक है। आपको इसके नीचे ये करना है भाई, तो ये u into v product rule लगाएं x into d y by d x पे, तो x एज इट इज, इसका differentiation d square y upon d x square लिखेंगे, प्लस अब की बार d y by d x as it is, और x का differentiation क्या होगा, वन हो गया इसका u इंटू we से, माइनस वाई, वाई का क्या हो जाएगा minus d y by d x, x के रिस्पेक्ट में, इज इक्वल टू, अब इसका differentiation करना है तो u बाई we से करेंगे, ठीक है। तो <clears throat> डिवाइड रूल लगाएं भाई, तो इज इक्वल टू यहाँ नहीं आएगा, मैं यहाँ कर लेता हूं, तो क्या आ जाएगा a प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर, v का स्क्वायर, यहाँ v आएगा a प्लस बी एक्स, और differentiation किसका, a x का, a x का differentiation a हो जाएगा माइनस, अब की बार a x as it is, a x as it is, और इसका differentiation तो a का जीरो और बी एक्स का क्या हो जाएगा b, ठीक है, इनटू में b आ जाएगा। अब इसको सोल्व करें, देखो ये dy by d x plus का ये माइनस का कट गए भाई, यहाँ क्या बना x d square y upon d x square is equal to, ये अंदर मल्टीप्लाई कर लें तो a square plus a b x minus a b x is upon में ए प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर, इससे ये कट गया, ठीक है।
अब यहाँ पे क्या बन गया, x d square y upon d x square is equal to a square upon a plus b x का होल स्क्वायर। अब एक बात देखें, हमने जो प्रूव करना है उसमें क्या चाहिए, हमें प्रूव करना था उसमें d square y upon d x square के साथ में एक्स क्यूब है, यहां तो एक्स आया है। और यहां पे अगर हम देखें तो जो हमने ये वैल्यू निकाल रखी है यहां, यहां a x upon a plus b x होना चाहिए था, इसका होल स्क्वायर तो हम पूरे पे स्क्वायर लगा लेंगे, कोई बात नहीं है, लेकिन यहाँ ए के साथ एक्स होना था ना, यानी कि एक्स स्क्वायर होना था, एक्स नहीं क्या होना था, एक्स स्क्वायर। जब एक्स स्क्वायर होगा तभी तो पूरे की होल स्क्वायर लिख पाएंगे हम। तो एक्स स्क्वायर की इसमें कमी है, इधर भी और इधर भी, हम क्या कर लें, मल्टीप्लाई कर लेते हैं बोथ साइड एक्स स्क्वायर से, multiply multiply by x square both sides. तो देखो भाई बोथ साइड मल्टीप्लाई करेंगे तो इधर तो एक्स की क्यूब बन जाएगा, d square y upon d x square is equal to यहां पे क्या बनेगा, एक्स स्क्वायर ए स्क्वायर या a square into x square, एक ही बात है, अपॉन में है ए प्लस बी एक्स का होल स्क्वायर। अब एक बात देखें, ये जो होल स्क्वायर है इसको क्या हम ऐसे लिख सकते हैं, a x upon a plus b x की सारे की होल स्क्वायर, ऐसे लिख सकते हैं ना, इसको लिख सकते हैं। और ये जो है ये, ये देखो यहां छोड़ के आए हैं हम, इस सारे को हम ये लिख सकते हैं a x plus a x upon a plus b x को ये लिख सकते हैं, लिख सकते हैं ना। तो ये हम क्या कर देंगे, इसके ब्रैकेट में लिख देंगे, यानी कि इसके बाद क्या आ गया, x cube d square y upon d x square equal आ गया। ये और ये की बात है भाई, इस जो अंदर अंदर लिखा है इस अंदर अंदर वाले को हम ये लिख सकते हैं यूजिंग फर्स्ट से, यानी कि x d y by d x minus y, और ये तो हमने अंदर अंदर वाले को लिखा है, ये इस इसको, इस सारे की क्या है स्क्वायर, इस सारे की ब्रैकेट लगा के क्या है स्क्वायर। देखो ये स्क्वायर है कि नहीं, यहाँ देख लें। अब क्या यही प्रूव करना था, x d y by d x minus y का होल स्क्वायर। क्लियर है भाई, ये प्रूव होता है, आप लिख देंगे प्रूव। तो आप ये मेथड भी अपना सकते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, हम दो दो मेथड आपको बताने की कोशिश कर रहे हैं। अगर आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ हमारी मेहनत को देख के आप हमें सपोर्ट कीजिए, हमें सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड सर्कल में भी जरूर बताएं।
क्वेश्चन नंबर फोर्थ का लास्ट पार्ट देखिए भाई क्या कहता है, if y is equal to log of root x plus one by root x की होल स्क्वायर है, ये गिवन है, तो हमने प्रूव करना है x into x plus one का whole square y two, y two का मतलब क्या है, d square y upon d x square, हमने पहले भी बताया है, प्लस x प्लस वन का whole square into y one, y one मतलब d y by d x is equal to two, ये हमने लाना है। तो हम लेफ्ट हैंड साइड में वैल्यू देंगे इनकी और हम प्रूव करेंगे। देखो तो इसके लिए d y by d x और d square y upon d x square चाहिए, तो हम यहां से पहले इसको सिंप्लीफाई कर लें थोड़ा सा, उसके बाद differentiate करें। ये लॉग ऑफ करके लिखा है ना, तो लॉग ऑफ
पहले इसका एलसीएम ले ले भाई, यहाँ कुछ भी नहीं तो वन है तो इसका एलसीएम ले ले, रूट एक्स एलसीएम आ जाएगा, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, एक्स पूरा बन जाएगा और यहाँ पे वन आ जाएगा। इस सारे की क्या चल रही है, होल स्क्वायर। अब log m raise to n, n log m, यानी ये पावर आगे प्रॉपर्टी लगा ले लॉग की, और ये क्या बच गया, x plus one upon root x. Clear है। अब इसको अगर हम बात करें तो थोड़ा और सिंप्लीफाई करें, log m minus log n लिख लें, तो ये जो टू है ये दोनों के इंटू में रहेगा, इसको लिखिए log m minus log n, n मतलब रूट एक्स लिख दिया। क्लियर है। अब कर लें आप इसको differentiate, तो differentiate with respect to x करो भाई, तो क्या हो जाएगा, d y by d x is equal to two into log का करेंगे, इसके लिए x का काम कर रहा है one upon x plus one आएगा, इसका करेंगे x का वन और वन का जीरो लिखने की आवश्यकता है नहीं। अब यहाँ पे माइनस लॉग का करेंगे तो वन बाई रूट एक्स लिखें, ये तो लिखा मैंने लॉग का differentiation, लॉग के लिए ये x का काम कर रहा है तो लॉग x का क्या होता है वन बाई एक्स, तो वन बाई एक्स का काम रूट एक्स कर रहा है, ठीक है। अब रूट एक्स का करें तो रूट एक्स का one by two root x आएगा differentiation, ठीक है। और फिर ये तो पावर का किया, अंदर का करेंगे एक्स, एक्स का वन होता है, लिखने की जरूरत नहीं है, ठीक है। यहाँ पे टू इंटू ये, अब इसको हमने सिंप्लीफाई कर लेना है जितना हम कर सकते हैं, क्योंकि इसके बाद y to यानी d square y upon d x square भी तो निकालना है, तो हम थोड़ा छोटा कर लें इसको जितना कर सकते हैं, one upon x plus one minus one upon two x हो गया ये रूट एक्स और रूट एक्स। अब इसका एलसीएम ले लें भाई, टू इंटू यहाँ पे two x into x plus one LCM आ गया, तो ये टू एक्स यहाँ आ जाएगा, माइनस यहाँ माइनस है तो ब्रैकेट लगा ले, एक्स प्लस वन यहाँ आ जाएगा। इसको सिंप्लीफाई करें, इस टू से ये टू कट गया, ये क्या आ गया अपना d y by d x की अगर हम बात कर लें तो वैल्यू आ गई टू एक्स में से एक्स जाएगा, ये माइनस है तो ये माइनस हो जाएगा और ये प्लस है ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। मैं यही कर दिया है मैंने, टू एक्स में से एक्स गया तो x minus one upon x into x plus one, ये आ गया भाई अपना d y by d x की वैल्यू आ गई, ठीक है। अब हमने निकालना है, इसके नीचे आप कर लेंगे d square y upon d x square की वैल्यू, ठीक है। यहाँ पे हम बात करें तो ये आ गया वाई वन, आप इसको इक्वल लिख सकते हैं वाई वन के, वाई वन लिख दें, ठीक है। अब दोबारा differentiate करें तो you by we method लगाएं, तो करो भाई डिवाइड रूल लगाएं तो v का स्क्वायर यानी कि इसका स्क्वायर और इसका भी स्क्वायर आएगा, V का स्क्वायर हो गया, v एज इट इज यानी कि x into x plus one as it is, और differentiation किसका, इसका, और इसका differentiation u का क्या होगा, वन, वो लिखने की ये लिख देते हैं, चलो कोई बात नहीं, वन माइनस रूल के according x minus one as it is अब की बार, और differentiation किसका, इसका, तो इसका जब differentiation करेंगे डिनोमिनेटर का यानी कि v का, तो u इंटू we rule लगाना पड़ेगा, तो यहाँ पे ब्रैकेट लगा लें आप। अब इसमें u इंटू we लगाएंगे तो x एज इट इज, इसका differentiation क्या हो जाएगा, x प्लस वन का वन प्लस अब की बार x plus one as it is, और x का differentiation क्या हो जाएगा, वन। ठीक है भाई, ब्रैकेट बंद। अब इसको सिंप्लीफाई करें तो d square y upon d x square is equal to, ये अंदर मल्टीप्लाई कर लें तो क्या हो जाएगा, x square plus x minus, minus है यहाँ पे x माइनस वन है बाहर, और ब्रैकेट के अंदर क्या है, x, ये x plus into one x है और ये x प्लस वन है into one, x plus one और ये बीच में प्लस का ही साइन है ना, तो x और x क्या हो जाएंगे, यहां से दो एक्स बन जाएगा और प्लस में एक आ जाएगा। ये ब्रैकेट क्या आ गई, दो एक्स प्लस एक आ गया भाई यहां से। इसके अपोन में क्या है, x square x plus one का होल स्क्वायर, ये चल रहा है अपना। क्लियर। अब हम क्या कर ले, इसको अंदर मल्टीप्लाई कर लें। देखो जितना सोल्व कर सकते हैं उतना हमने करना है। एक्स स्क्वायर प्लस एक्स, ये माइनस, इस एक्स को इससे मल्टीप्लाई करें तो टू एक्स स्क्वायर हो गया भाई, इस माइनस एक्स को इससे मल्टीप्लाई करें तो माइनस एक्स आ जाएगा। अब माइनस माइनस क्या हो गया, प्लस, तो प्लस का दो एक्स हो जाएगा, और माइनस <clears throat> देखो हमने क्या किया, ये माइनस माइनस क्या हो गया प्लस, और इसको इससे मल्टीप्लाई करें तो प्लस का दो एक्स आ गया। फिर हमने इसको माइनस माइनस प्लस हो गया वन, और वन से करेंगे तो प्लस का वन आ जाएगा। हमने कुछ नहीं, बस इन दोनों को मल्टीप्लाई करके लिखा है बस, ठीक है। अपॉन में क्या है, x square x plus one का होल स्क्वायर, कटता है उसको काट लें वही, एक्स से एक्स कट गया और ये माइनस का टू एक्स स्क्वायर है, ये प्लस का है तो माइनस का एक्स स्क्वायर बच गया यहाँ से, प्लस का two x plus one upon में क्या चल रहा है, x square into x plus one का होल स्क्वायर, ये चल रहा है अपना, ठीक है। ये अपना क्या आ गया, d square y upon d x square. ये मैं बोल दूं कि वाई टू की वैल्यू आ गई, किसकी वैल्यू आ गई, वाई टू की आ गई, ठीक है। अब हमने क्या करना है, इसको लेफ्ट हैंड साइड में रखना है। तो एल एच एस क्या कहती है, लेफ्ट हैंड साइड ये कहती है x है फिर क्या है x प्लस वन का होल स्क्वायर है, है ना। फिर y2 है, y2 की वैल्यू हमने ये निकाली है तो इसको इंटू में लिख दें माइनस का x square plus two x plus one के अपॉन में क्या है x square x plus one का होल स्क्वायर लिख दिया भाई वाई टू प्लस फिर क्या है x प्लस वन का होल स्क्वायर, फिर है वाई वन, वाई वन की वैल्यू कहाँ है ये रही, यही निकाली हमने x minus one, x minus one upon x x plus one लिख दी हमने वाई वन की वैल्यू। अब इसको हम करते हैं सोल्व, और अगर टू आ जाए तो ये प्रूव हो जाएगा, है ना। अब देखें भाई x प्लस वन का होल स्क्वायर है, इससे ये कट गया होल स्क्वायर, एक x से ये x कट गया, x बच गया यहाँ, है ना। और यहाँ देखें तो x प्लस वन का होल स्क्वायर है, यहाँ x प्लस वन है तो एक x प्लस वन फिर भी बच गया। अब इसमें अगर हम बात कर लें तो क्या कुछ बच गया भाई, ऊपर बचा ये, यानी कि minus x square plus two x plus one बचा यहां से तो, और नीचे बच रहा है इसमें x, क्या बच रहा है x प्लस यहां बात करें तो x प्लस वन बच रहा है, क्या बच रहा है x प्लस वन, और यहां बात करें तो x माइनस वन, तो a plus b a minus b यानी a square minus b square लिख लें, यानी कि इसको मैं लिख दूं एक्स स्क्वायर माइनस वन, इन दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया है मैंने, एक पावर बच रही है ना यहाँ, ठीक है, इसको और इसको मल्टीप्लाई कर दिया है, इसके अपॉन में क्या चल रहा है x। अब एक काम करें, हम दोनों का, इन दोनों का क्या ले ले भाई, एलसीएम ले लें, तो इससे आगे अगर मैं बात करूं तो x लिख लूं, तो यहाँ क्या है माइनस का एक्स स्क्वायर प्लस का दो एक्स प्लस का एक और यहाँ पे प्लस एक्स स्क्वायर माइनस का एक, एक्स स्क्वायर से एक्स स्क्वायर कट गया, ठीक है, और इस माइनस वन से प्लस का वन कट गया, टू एक्स अपॉन एक्स बचा, क्या बचा टू एक्स अपॉन एक्स, इस एक्स से ये एक्स कट गया, क्या आया टू आया, क्या आया टू, ये है आर एच एस के इक्वल, ये प्रूव होता है, लिख देंगे भाई प्रूव्ड, दो ही तो लाना था हमने, ये आप नोट कर लेंगे। ये था आपका इस क्वेश्चन का लास्ट पार्ट। देखिए फ्रेंड्स वीडियो काफी लंबी हो गई है, दो दो मेथड हमने आपको बताए हैं, अगर आपको समझ आ रहे हैं तो प्लीज आप चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, कहीं ट्यूशन कोचिंग जाने की जरूरत नहीं है, मुझे सपोर्ट कीजिए, मैं पूरा सिलेबस आपको करवाऊंगा इसी तरह बोर्ड पे। Thanks for watching my video.